Hello friend, welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आया हूं आपके लिए green olympiad से रिलेटेड ये वीडियो, जिसे आप यूज़ कर सकते हो green olympiad की प्रिपरेशन के लिए। इसके अंदर आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है और कमेंट करके बताना है कि आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है। जैसे स्क्रीन पर देख रहे हो, ये है आपके लिए क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है the combined continental landmarks of Europe and Asia is called. आप लोग जानते हैं कि यूरोप और एशिया ये दोनों कॉन्टिनेंट हैं और इन दोनों को कंबाइंड करके अगर हम बोले तो इस कॉन्टिनेंट को बोला क्या जाता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। यानी कि अगर हम यूरोप को और एशिया को दोनों को प्लस कर दें, दोनों को कंबाइंड कर दें दोनों कॉन्टिनेंट को, तो इसे क्या बोला जाएगा, ये क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है इसे यूरेशिया बोला जाता है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है रशिया बोला जाता है। ऑप्शन सी में बोला जा रहा है इसे मलेशिया बोला जाता है। और ऑप्शन डी में आपको बताया जा रहा है कि यहाँ पे इसे सर्बिया बोला जाता है। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है, ये आपको अटेम्प्ट करना है। तो इस क्वेश्चन का अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए यानी यूरेशिया इसका करेक्ट आंसर है, यानी कि यूरोप प्लस एशिया को हम यूरेशिया बोलते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए ये वाला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है a cash crop is a crop that is grown for sale to earn profit, which among the following is a dominant cash crop in India. देखिए हम लोग जानते हैं कि कैश क्रॉप जो होता है इसका मेन पर्पस ये होता है इसको सेल करके प्रॉफिट अर्न करना होता है। अब हमारी कंट्री में पूछा जा रहा है कि हमारी कंट्री में कैश क्रॉप कौन सा ऐसा है जो सबसे ज़्यादा डोमिनेट करता है, यानी जिसके अंदर सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है फार्मर को। तो ये आपको चूज करना है इस ऑप्शन के थ्रू। तो जैसे फर्स्ट ऑप्शन में आपको दे रखा है कि कॉटन जो है हमारी कंट्री का ऐसा कैश क्रॉप है जो कि डोमिनेट करता है, सबसे ज़्यादा अर्निंग इससे होती है। ऑप्शन बी में बोला जा रहा है कि पैडी एक ऐसा कैश क्रॉप है। और ऑप्शन सी में आपको बताया जा रहा है जो वीट है, वीट एक तरह का ऐसा कैश क्रॉप है जिसमें प्रॉफिट सबसे ज़्यादा होता है। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है ऑल। ऑल का मतलब ये कि यहाँ ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी में जो आपको आंसर दे रखा है ये सब के सब ऐसे कैश क्रॉप है जिसमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट होता है। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करना है। देखिए इस क्वेश्चन की करेक्ट आंसर की बात करें तो जो आपको यहाँ ऑप्शन ए दे रखा है यानी कॉटन, कॉटन हमारी कंट्री में एक ऐसा कैश क्रॉप है जिसमें सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है, यानी कि फार्मर इसमें सबसे ज़्यादा अर्निंग करते हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा प्रॉफिट करने वाला जो कैश क्रॉप की अगर हम बात करें तो ये आपका कॉटन हो जाता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ ऑप्शन ए हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि क्रॉप रोटेशन हेल्प्स टू। अब देखिए कई बार आप लोगों ने सुना होगा कि कुछ फार्मर ऐसे होते हैं जो पूरे साल एक टाइप की ही क्रॉप की खेती करते हैं या फार्मिंग करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी स्मार्ट फार्मर हैं जो कि पूरे साल में डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप अपने खेत में उगाते हैं। तो उसी के रिगार्डिंग में क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो क्रॉप का जो रोटेशन करते हैं ये किस तरह से हेल्प करता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए में आपको बताया जा रहा है कि अगर हम रोटेशन करें क्रॉप का तो उसका सबसे ज्यादा बेनिफिट क्या होता है, इसके बारे में बताया जा रहा है कि maintain and improve soil fertility, यानी कि जो जमीन है हमारी, जमीन की जो सोइल की जो फर्टिलिटी है इसे एक तरह से मेंटेन करने में और इसे इंप्रूव करने में हेल्प करता है क्रॉप रोटेशन। यानी कि ये तो कह सकते हो कि जब हम क्रॉप को रोटेट करके उगाते हैं, फार्मिंग करते हैं, तो जो सोइल की फर्टिलिटी है ये बैलेंस बनी रहती है, इसके अंदर इंप्रूवमेंट आता है और जो भी चीजें हैं ये मेंटेन रहती है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि minimise pests, weeds and soil related disease, यानी कि सोइल से रिलेटेड जो डिसीज होती है वो डिसीज भी खेत के अंदर नहीं होती है। साथ के साथ ये कह सकते हो कि पेस्ट्स वगैरह का भी यूज जो है ये मिनिमाइज हो जाता है, ये एक तरह से हेल्प करती है क्रॉप रोटेशन। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि कंट्रोल सोइल इरोशन, यानी कि कई बार आप लोगों ने देखा होगा जैसे खेत है, खेत की जो ऊपर लेयर है पहले वो खेती करते हैं, उसके बाद जब दूसरी बार खेती करते हैं तो फर्स्ट लेयर को फिर हटा देते हैं और इस तरह से क्या होता है जो मिट्टी का सोइल का इरोजन स्टार्ट हो जाता है। लेकिन जब हम क्रॉप को रोटेट करते हैं तो इससे एक बेनिफिट ये होता है ये इरोजन भी स्टॉप हो जाता है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि सोइल का जो इरोशन है इसे भी कंट्रोल किया जा सकता है। ये ऑप्शन सी में आपको बताया जा रहा है। ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि जैसे फर्स्ट ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन और थर्ड ऑप्शन, ये सारे जो बेनिफिट्स हैं ये सारे बेनिफिट होते हैं अगर हम क्रॉप को रोटेट करके फार्मिंग करें तो। यानी कि यहाँ पे कह सकते हो ये तीनों के तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही है, इसलिए इस ऑप्शन में बोला जा रहा है ऑल द अबव। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपसे पूछा जा रहा है। चलिए कमेंट करके बताइए आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है। देखिए इस क्वेश्चन की करेक्ट आंसर की बात करें तो इसमें जो ऑप्शन डी दे रखा है यही करेक्ट आंसर है। यानी कि जब भी हम क्रॉप को रोटेट करके यानी कि क्रॉप, क्रॉप का रोटेशन करते हैं तो जो सोइल होती है उसकी फर्टिलिटी भी इंक्रीज होती है और मेंटेन भी रहती है। साथ के साथ इसमें पैड्स वगैरह हमें यूज करने की जरूरत नहीं पड़ती, मिनिमाइज हो जाता है। और जो सोइल होता है इसका रेडिएशन, इरोजन भी कम होता है, यानी कि इसके अंदर आप कह सकते हो कि मिट्टी को नुकसान भी नहीं पहुंचता, मिट्टी में कटाव भी नहीं आता है। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो गया, यानी कि सारे के सारे बेनिफिट हैं आप कह सकते हो क्रॉप रोटेशन के। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ये वाला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है which gas is release from paddy field. Paddy field से गैस रिलीज होता है, उस गैस के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वो कौन सा गैस है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है हाइड्रोजन सल्फेट, और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है मीथेन, और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है आर्गोन। तो ये चार ऑप्शंस दे रखे हैं, यानी कि फोर डिफरेंट डिफरेंट गैस के नेम्स आपको यहाँ गिवन है। आपको ये बताना है कि जो पैडी फील्ड होता है वहां से कौन सा गैस रिलीज होता है, ये आपको चूज करना है इन चार ऑप्शन के तहत। तो जैसे ये चार ऑप्शन को देखते हैं तो इसके अंदर सी ऑप्शन है आपके पास, यानी मीथेन। मीथेन गैस जो होता है पैडी फील्ड से रिलीज होता है। तो आप ये कह सकते हो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि irrigation is a method by which water is supplied to plants at regular interval for agriculture. देखिए इरिगेशन की बहुत जरूरत होती है एग्रीकल्चर या फील्ड वगैरह में जो फार्मिंग वगैरह करते हैं, तो उसी के बारे में यहाँ बताया जा रहा है कि इरिगेशन जो है एक तरह से आप कह सकते हो कि एक इंटरवल के थ्रू वाटर सप्लाई की जाती है जितने भी प्लांट्स वगैरह होते हैं उसमें प्रॉपर तरीके से, ठीक है। फर्दर आपको बताया जा रहा है of the following Which method is most water efficient method कौन सा है, ये आपसे को इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे यहाँ चार ऑप्शंस दे रखे, चारों में से करेक्ट आंसर आपको बताना है। देखिए कई बार आप लोगों ने फील्ड में देखा होगा या फिर कहीं पे भी स्कूल में भी देखा होगा। एक तो ये होता है जैसे एक प्लांट सपोज करो यहाँ ए प्लांट है, एक बी प्लांट है, सी प्लांट है, इसी तरह से बहुत सारे प्लांट है। एक तो ये है कि पाइप लगा के सबके पास पानी बहुत सारा दे दो या थोड़ी थोड़ी देर में देते जाओ, ठीक है। इस तरह से बहुत सारे मेथड होते हैं कि बॉर्डर इरीगेशन, यानी कि बॉर्डर की जो भी खेत वगैरह है या फील्ड वगैरह है उसके चारों तरफ अगर प्लांटेशन करके अच्छे से पानी पहुंचाया जाए तो ये बताया जा रहा है कि ये बॉर्डर इरीगेशन जो ये बेस्ट मेथड है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है ड्रिप इरिगेशन। ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है कि पाइपलाइन बिछा दी जाती है और उसमें अंदर पाइप के अंदर हल्का सा छेद कर दिया जाता है, जिससे क्या होता है ड्रॉप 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 पानी एक एक बूंद गिरता रहता है। ऑप्शन सी में आपको बताया जा रहा है कि स्प्रिंकलर इरिगेशन। स्प्रिंकलर जो इरिगेशन होता है इसके अंदर क्या होता है कि जैसे आप लोगों ने पार्क वगैरह में देखा होगा, एक रोटेट करने वाला इस तरह से फुव्वारा घूमता रहता है और उसमें क्या होता है कि पानी वगैरह कभी इस वाले हिस्से में कभी इस वाले हिस्से में अलग अलग हिस्से में पानी पहुंचता रहता है, धीरे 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 चारों तरफ पानी गिरता रहता है, यानी कि रोटेट होता रहता है और पानी हर तरफ जाता रहता है, ये आपको बताया जा रहा है। और फोर्थ ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि फ्लड इरिगेशन। फ्लड इरिगेशन का मतलब ये होता है कि पानी को एक तरह से बहुत सारा पानी एक बार में बहा दो ताकि सब जगह पानी चलाता जाए, चलता चला जाए और पहुंच जाए, ठीक है। तो ये चार मेथड आपको बता दिए गए, इसमें से बेस्ट मेथड कौन सा है ये आपको चूज करना है। देखिए इस क्वेश्चन की करेक्ट आंसर की बात करें तो जो ड्रिप इरिगेशन है जिसमें बूंद बूंद पानी एक एक थोड़ा थोड़ा जाता रहता है और एक पर्टिकुलर इंटरवल के, के बाद पानी पहुंचता रहता है, ये सबसे बेस्ट मेथड होता है। इसमें जो वाटर की जो रिक्वायरमेंट होती है प्लांट्स वगैरह को, ये भी प्रॉपर तरीके से मिल जाता है, एक तो ये बेनिफिट होता है। और दूसरा होता है कि पानी का कोई वेस्टेज वगैरह भी नहीं होता है, जैसे फार्मर वगैरह है तो उनका इलेक्ट्रिसिटी का कोई बिल वगैरह भी ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है। तो पानी का वेस्टेज भी नहीं होगा, इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी बहुत ज़्यादा नहीं आएगा अगर वो लोग मोटर यूज़ करते हैं तो। और इसके अलावा सबसे आसान ये होता है कि जब पाइपलाइन एक बार आप सेट कर दे तो ये अपने आप थोड़ी थोड़ी देर में पानी अपने आप पहुंचता रहता है। तो आप ये कह सकते हो कि इसका बेस्ट आंसर यानी कि मोस्ट एफिशिएंट वाटर प्रोवाइड करने का जो मेथड है वो आप कह सकते हो ड्रिप इरिगेशन है। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। अब आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही करे हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए चैनल पर लेकर आ सकूं, ठीक है। और channel friends at the rate preparation को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ के साथ MrKrishnaShah चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सके। देखिए मैंने अब WhatsApp पे भी एक ग्रुप क्रिएट कर दिया है जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे देता हूं ताकि आप लोग मेरा WhatsApp ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उसे क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं, कोई आपकी क्वेरीज हैं तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहाँ मैसेज करके आप डायरेक्टली मुझसे अपने डाउट्स वगैरह पूछ सकते हैं। अभी के लिए इतना ही है। बाकी green olympiad से रिलेटेड एक प्लेलिस्ट भी है जहां जाकर के आप प्लेलिस्ट में सारी वीडियोस देख सकते हैं green olympiad से रिलेटेड, ताकि एक अच्छी प्रिपरेशन आप कर सके। चलिए फिर आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। Thanks for watching, bye bye.